नमस्कार, मैं राजमोहन, आप देख रहे हैं Bihari news. बिहार सरकार द्वारा 6 अगस्त को एक बड़ा फैसला लिया गया है। फैसला यह है कि बिहार सरकार ने मैट्रिक और इंटर में फेल हुए विद्यार्थियों को ग्रेस मार्क्स देकर पास करा दिया है। यह एक बड़ी खबर है विद्या, उन विद्यार्थियों के लिए जो इस साल 2020 मैट्रिक और इंटर की परीक्षा में फेल हो गए थे। वे विद्यार्थी जो कंपार्टमेंटल एग्जाम देने के पात्र थे, उन्हें बिहार सरकार और शिक्षा विभाग ने पास घोषित कर दिया है। यह एक बहुत बड़ी खबर है। कोविड 19 जो बीमारी फैली हुई है, इसको देखकर सरकार ने यह कदम उठाया है और यह कदम केवल और केवल अपवाद के स्वरूप में इसी वर्ष के लिए लागू किया गया है। शिक्षा विभाग द्वारा बिहार शिक्षा मंत्रालय को एक पत्र भेजा गया था और कोविड 19 की जो समस्या पूरे बिहार में चल रही है, इसे देखते हुए उसमें कहा गया था कि अभी एग्जाम कराना, परीक्षा लेना आसान नहीं होगा, कंपार्टमेंटल जो एग्जाम है, इसलिए शिक्षा विभाग उन विद्यार्थियों को जो कंपार्टमेंटल परीक्षा देने के पात्र हैं उन्हें पास घोषित कर दे ताकि वे आगे की अपनी पढ़ाई सुचारू रूप से चला सके और इसी सत्र में नामांकन दाखिल कर सके, क्योंकि अगर इसमें देरी हुआ तो फिर आगे चलकर उनका नामांकन इस वर्ष नहीं हो पाएगा किसी भी संस्थान में और उनका एक साल बर्बाद हो जाएगा। इसलिए बिहार सरकार और शिक्षा विभाग के द्वारा यह निर्णय लिया गया है। आपको बता देते हैं कि कितने विद्यार्थियों को पास करा दिया गया है। तो सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि कंपार्टमेंटल परीक्षा में वे विद्यार्थी जो एक विषय या दो विषय में फेल थे वे बैठ सकते थे। बिहार सरकार और शिक्षा विभाग ने जो आंकड़े जारी किए हैं उसके अनुसार 2020 में इंटर में इंटरमीडिएट में एक लाख बत्तीस हजार चार सौ छियासी विद्यार्थी ऐसे थे जो एक या दो विषयों में फेल थे और कंपार्टमेंटल एग्जाम देने के लिए पात्र थे। उनमें से बहत्तर हजार छह सौ दस विद्यार्थियों को अतिरिक्त ग्रेस अंक देकर उत्तीर्ण घोषित कर दिया गया है और उनका रिजल्ट जो है online B S E B dot in जो रिजल्ट की वेबसाइट है बिहार बोर्ड की, उस पर जारी भी कर दिया गया है। यानी जो अनुत्तीर्ण विद्यार्थी थे कंपार्टमेंटल एग्जाम देने के लिए जो पात्र थे एक लाख बत्तीस हजार चार सौ छियासी, उनमें से बहत्तर हजार छह सौ दस विद्यार्थियों को पास करा दिया गया है। इस तरह जो मैट्रिक के जो विद्यार्थी थे, विद्यार्थी थे जो कंपार्टमेंटल एग्जाम देने के पात्र थे, एक या दो विषय में फेल थे, उनकी जो संख्या थी वो थी दो लाख आठ हजार एक सौ सैंतालीस, यानी दो लाख आठ हजार एक सौ सैंतालीस मैट्रिक के ऐसे विद्यार्थी थे जो एक या दो विषय में फेल हो गए थे। तो इनमें से एक लाख इकतालीस हजार छः सौ सतहत्तर विद्यार्थियों को अतिरिक्त ग्रेस अंक देकर बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने पास करा दिया है। यानी दो लाख आठ हजार एक सौ सैंतालीस विद्यार्थी कंपार्टमेंटल एग्जाम देने के लिए पात्र थे, लेकिन इसमें से एक लाख इकतालीस हजार छह सौ सतहत्तर विद्यार्थियों को अतिरिक्त ग्रेस अंक देकर पास घोषित कर दिया गया है। और इनका भी रिजल्ट बिहार बोर्ड के रिजल्ट की जो वेबसाइट है online B S E B dot in उस पर जारी कर दिया गया है। तो वहां पर जाकर आप अपना अंक देख सकते हैं और पास होने की खुशी मना सकते हैं। ये एक बड़ा अच्छा कदम कहा जा सकता है, क्योंकि जिस तरह से लगातार बिहार में कोरोना का फैलाव बढ़ता जा रहा था, कहीं भी किसी भी प्रकार का कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा था कि बिहार में फिलहाल में कोई स्कूल खुलेगा या फिर कोई एग्जाम हो पाएंगे। अगर होंगे भी तो एक दो महीना लेट हो जाएगा और उसके बाद उसका रिजल्ट आते आते और लेट हो जाएगा। इस उसके बाद क्या होगा कि नामांकन का जो सत्र है किसी भी इंस्टीट्यूट, स्कूल या कॉलेज में वो खत्म हो जाएगा। ये खत्म होने के बाद यह होगा कि वो विद्यार्थी अगर दो तीन महीना चार महीना बाद पास भी होता है तो वो इस सत्र में एडमिशन कहीं ले नहीं पाएगा और उसका एक साल पूरा का पूरा बर्बाद हो जाएगा। इसलिए शिक्षा विभाग ने यह फैसला लिया है कि जो विद्यार्थी एक या दो विषय में फेल थे और कुछ नंबरों से फेल थे, इस उन्हें पास घोषित कर दिया गया है। आप जिन जो भी कंपार्टमेंटल एग्जाम देने के पात्र थे, आप अपना रिजल्ट जाकर online B S E B dot in पर जाकर देख सकते हैं। तो ये एक बड़ी खबर है बिहार और बिहार के उन विद्यार्थियों के लिए जो इंटरमीडिएट और बी मैट्रिक में अनुत्तीर्ण हो गए थे। लेकिन क्योंकि सिचुएशन और परिस्थितियां ऐसी हैं कि सरकार को यह फैसला लेना पड़ा और यह इसी वर्ष के विद्यार्थियों के लिए है जो 2020 में जिन्होंने एग्जाम दिया था और अनुत्तीर्ण हुए थे दुर्भाग्यवश। तो यह एक बड़ी खबर है। खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।